हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए मई 2022 की Love Tarot Reading. और अभी मैं आउट ऑफ कंट्री हूँ, मैं कनाडा में हूँ। तो अगर आप personal session चाहते हैं या फिर किसी भी रीज़न के लिए मुझे कांटेक्ट करना चाहते हैं, आप व्हाट्सएप मैसेज करेंगे या फिर व्हाट्सएप कॉल करेंगे तो बेहतर रहेगा। और हो सकता है देखिए जवाब देने में थोड़ा सा डिले हो जाए क्योंकि यहाँ पे दिन रात का फ़र्क है, लेकिन अगर आप व्हाट्सएप कॉल या फिर व्हाट्सएप मैसेज करेंगे तो आपको जवाब ज़रूर मिलेगा और आप अपना personal session भी बुक करा सकते हैं। और देखिए कॉन्टैक्ट नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मेंशन है, उसी पे ही आप व्हाट्सएप कॉल और मैसेज मुझे कर सकते हैं। एंड इसी के साथ साथ अगर आप डेली Tarot Reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं मई 2022 की Love Tarot Reading.
तो चलिए Aquarius, आप लोगों के लिए देखें कि मई 2022 में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी। तो मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे एंड थर्ड सेट में हम देखेंगे कि फाइनली मई मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं Aquarius, और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है जस्टिस रिवर्स। और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या फिर मई स्टार्टिंग में एक इनजस्टिस वाली एनर्जीज आप महसूस कर रहे हैं, एक अनफेयर सी फीलिंग आपको हो रही है। और देखिए ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा डिफर करेगा। कुछ Aquarius को ऐसे लग सकता है कि भाई आपने अपने Partner के साथ फेयर नहीं किया या फिर आपकी तरफ से किसी लेवल पे किसी तरीके का इनजस्टिस रहा। और कुछ Aquarius के लिए हो सकता है कि you know उनके Partner की तरफ से एक इनजस्टिस या फिर एक अनफेयर एनर्जीज Aquarius आप महसूस कर रहे हैं। और देखिए ये इनजस्टिस भी सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है Aquarius आपने या फिर आपके Partner ने दूसरे जन को अच्छे से ट्रीट नहीं किया या फिर स्टैंड्स नहीं लिए, या हो सकता है कि कुछ Aquarius के लिए एक चीटिंग वाली एनर्जीज रही हों। और ये भी देखिए Aquarius या तो आपकी तरफ से हो सकती हैं या आपके Partner की तरफ से हो सकती हैं। तो देखिए फिर से कुछ भी हो सकता है। ब्रॉडली स्पीकिंग जस्टिस रिवर्स का कार्ड एक किसी तरीके के इनजस्टिस या फिर अनफेयर एनर्जीज की बात करता है और कुछ ऐसा ही Aquarius आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और शायद इसीलिए या फिर अदरवाइज भी अंडर प्रेशर का कार्ड कहता है कि बहुत एक बर्डन, बहुत एक प्रेशर आप महसूस कर रहे हैं, एक स्ट्रेस, एक टेंशन भी अगेन होती हुई दिख रही है। और शायद इसीलिए या फिर अदरवाइज भी। द प्रेजेंट मोमेंट का कार्ड कहता है कि आप पॉज लेना चाह रहे हैं, आप चीज़ों को और समझना चाह रहे हैं, ये क्यों हुआ, कैसे हुआ, और कहीं देखिए एक क्लैरिटी लाना चाह रहे हैं। जो भी एक भ्रम आपके माइंड में थे या फिर आपके Partner के माइंड में थे, उनको क्लियर करना चाह रहे हैं और प्रेजेंट मोमेंट पे फोकस करना चाह रहे हैं। टाइम की कहीं एक अहमियत भी आपको होती हुई दिख रही है और शायद इसीलिए या फिर अदरवाइज भी नाइन ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि आप थोड़ा सा इंडिपेंडेंट होना चाहते हैं, बहुत ज़्यादा अपने Partner के ऊपर किसी भी चीज़ के लिए डिपेंड नहीं करना चाह रहे हैं। इमोशंस, फीलिंग्स या फिर कोई भी चीज़ हो सकती है। आप थोड़ा सा यू नो खुद पे फोकस करना चाह रहे हैं लेकिन आप नहीं कर पा रहे हैं। आप अपनी फीलिंग्स को, इमोशंस को कंट्रोल करके बहुत ही डिसिप्लिन तरीके से चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं लेकिन नहीं कर पा रहे हैं। और यहाँ पे हैप्पीनेस इज टू लव का कार्ड कहता है कि आपको मन ही मन ऐसा लग रहा है कि भाई आपकी खुशी आपके Partner में है, इस Relationship में है, या मैं कह सकती हूँ कि हर खुशी, हर जॉय आपको ऐसे लग रहा है कि आपके Partner से ही आपको मिलती है। और देखिए जैसे कि इस कार्ड में आप देख पा रहे हैं, ये फिगर हाथ में एक पौधे को उगा रही है और ऐसे ही आप इस Relationship के लिए ग्रोथ, एक प्रोग्रेस चाहते हुए दिख रहे हैं, चीज़ों को कहीं नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाह रहे हैं। और उसी से ही रिलेटेड यहाँ पे किंग ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है या तो आप over enthusiastically, over courageously actions और इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, टू मच एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं मैं कह सकती हूँ, या फिर you know आप ऐसी ही एनर्जीज में रहना चाह रहे हैं, यानी कि करेजियसली अपफ्रंट होके एक्शन इनिशिएटिव्स लेना चाह रहे हैं लेकिन आप नहीं ले पा रहे हैं। और अब देखते हैं Aquarius के आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो आपके Partner के लिए देखिए सबसे पहला कार्ड है डिसेप्शन, और ये कार्ड कहीं बहुत ही क्लियरली चीटिंग की बात करता है। और आपके लिए भी यहाँ पे जस्टिस रिवर्स के कार्ड में हमने एक अनफेयर एनर्जीज, एक इनजस्टिस देखा था। तो देखिए जो आप महसूस कर रहे हैं वो कहीं आपके Partner भी मन ही मन महसूस करते हुए दिख रहे हैं, उनको भी एक चीटिंग वाली यू नो एनर्जीज फील हो रही हैं। और देखिए उनके लिए भी सेम ही एप्लीकेबल है, किसी की भी तरफ से हो सकता है, आपकी तरफ से या फिर उनकी तरफ से हो सकता है, और किसी भी तरीके की चीटिंग रह सकती है। जैसे कि अभी आपके लिए मैंने कहा Aquarius, आपने या फिर उन्होंने इस Relationship के लिए स्टैंड्स नहीं लिए, दूसरे जन को अच्छे से नहीं ट्रीट किया, या फिर थर्ड पार्टी था, या फिर कोई भी चीज़ थी जिसकी वजह से एक चीटिंग सी आपके Partner महसूस कर रहे हैं। और देखिए सरफेस लेवल के लिए सिक्स ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है पीछे जो भी पल उन्होंने आपके साथ बिताए उनको बहुत ज़्यादा याद कर रहे हैं, उन्हीं you know memories को, उन्हीं मोमेंट्स को बार-बार सोचते जा रहे हैं। बहुत ज़्यादा अगेन मैं कहूँगी उन्हीं पास्ट की चीज़ों पे फोकस कर रहे हैं। और देखिए यहाँ पे कुछ के लिए प्लेजेंट मेमोरीज हो सकती हैं, अच्छी यादें हो सकती हैं, कुछ के लिए बुरी यादें हो सकती हैं Aquarius जो आपके Partner you know सोचते हुए दिख रहे हैं। और देखिए कहीं वो इस Relationship से हो सकता है मूव ऑन करना चाह रहे हैं, एक मूवमेंट चाह रहे हैं, एक शिफ्ट चाह रहे हैं, बहुत तेज़ी से मैं कहूँगी आगे बढ़ना चाह रहे हैं, लॉजिकली चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, माइंड से चलना चाह रहे हैं, बहुत अपफ्रंट भी होना चाह रहे हैं, ब्लंट कम्युनिकेशन या कॉन्वर्सेशन भी आपके साथ करना चाह रहे हैं, लेकिन ऐसा वो नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि डीपर लेवल के लिए टू बी इन लव का कार्ड कहता है कि बहुत एक प्यार मोहब्बत आपके लिए महसूस कर रहे हैं, आपके साथ एक टुगेदरनेस चाहते हैं, आपके साथ एक कंपेनियनशिप चाहते हैं, आपका साथ हमेशा के लिए अपनी लाइफ में चाहते हैं। और देखिए शायद इसीलिए यहाँ पे टेन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि एक प्रेशर, एक बर्डन महसूस कर रहे हैं, क्योंकि देखिए बहुत कॉन्फ्लिक्टिंग सी एनर्जीज हैं उनकी, वो आगे बढ़ना चाहते हैं, मूवमेंट शिफ्ट चाहते हैं और कहीं देखिए इतना प्यार महसूस कर रहे हैं कि आगे बढ़ नहीं पा रहे हैं और साथ ही साथ एक चीटिंग वाली एनर्जीज भी हैं। और देखिए यहाँ पर विंड का कार्ड कहता है कि जो भी सरफेस लेवल पे हो रहा है फाइनली मई एंड में उनको ऐसे लग सकता है कि धीरे धीरे जैसे चीज़ें जाती हैं वैसे ही आगे बढ़ते रहें, यानी कि गोइंग विद द फ्लो वाली एनर्जीज में रहें और किसी भी चीज़ के लिए वो रश नहीं करना चाह रहे हैं, इम्पल्सिव नहीं होना चाह रहे हैं। अगेन देखिए इस Relationship में आगे बढ़ना चाह रहे हैं, लेकिन स्लोली स्लोली या फिर मैं कह सकती हूँ कि जैसे हवा का बहाव है उसी बहाव में आगे बढ़ना चाह रहे हैं। एंड अब देखते हैं Aquarius की मई मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए मई मंथ के लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं the wear and tear of time and strength reverse. और देखिए the wear and tear of time का कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या फिर मई स्टार्टिंग में एक डिस्टेंस आप दोनों के बीच में आ रहा है। और देखिए ये डिस्टेंस सबके लिए डिफर कर सकता है, मैं फिर से कहूँगी ये जनरल रीडिंग है, कुछ लोगों के लिए फिजिकल लेवल पे हो सकता है जहाँ पे आप दोनों में से कोई एक जन you know physically उस जगह से दूर हो रहे हैं जहाँ पे आप लोग रहते हैं, या फिर you know एक फिजिकल डिस्टेंस आ रहा है, आप मिल नहीं रहे हैं, इतनी बात नहीं कर रहे हैं। कुछ के लिए मेंटल इमोशनल हो सकता है कि आप साथ रहते हैं लेकिन मेंटल इमोशनल एक डिस्कनेक्ट है। और देखिए नटशेल में कुछ लोगों के लिए टेम्प्ररी या परमानेंट सेपरेशन या ब्रेकअप भी मई स्टार्टिंग में या फिर कुछ टाइम से रहता हुआ दिख रहा है। और शायद इसीलिए देखिए बहुत एक फ्रस्ट्रेशन, बहुत एक इरिटेशन भी आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक महसूस करते हुए दिख रहे हैं। हो सकता है पीछे बहुत ही पेशेंटली चीज़ों को डील कर रहे थे, गुस्सा आ रहा था, फ्रस्ट्रेशन हो रही थी, लेकिन उसको अगेन लविंगली कहीं डील करना चाह रहे थे या कर रहे थे। और कहीं कुछ टाइम से या मई स्टार्टिंग में आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक को ऐसा लग सकता है कि बस अब और सब्र नहीं कर सकते, अब और पेशेंस नहीं कर सकते, रख सकते सॉरी, और इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी एक फ्रस्ट्रेशन, एक इरिटेशन महसूस कर रहे हैं। और यहाँ पे देखिए इम्पोर्टेंस का कार्ड कहता है कि आप लोगों को ऐसा लग रहा है कि भाई इस Relationship में इतना पोटेंशियल ही नहीं है कि अब कुछ हो या फिर चीज़ें आगे बढ़ें, या मैं कह सकती हूँ कि किसी लेवल पे आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक गिव अप करना चाह रहे हैं या फिर गिव अप कर रहे हैं, क्योंकि ऐसे लग रहा है कि भाई इतनी हिम्मत ही नहीं है, इतनी स्ट्रेंथ ही नहीं है आगे बढ़ने के लिए। और देखिए शायद इसीलिए या फिर अदरवाइज द स्टार रिवर्स का कार्ड कहता है कि एक नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड रह सकता है, उम्मीद खोते हुए दिख रहे हैं, डायरेक्शनलेस भी महसूस करते हुए दिख रहे हैं, जहाँ पे समझ नहीं आ रहा कि चीज़ों को कैसे डील करें, क्या करें क्या ना करें। लेकिन देखिए एंड में के लिए यहाँ पे creative desire and queen of wands के कार्ड्स कहते हैं कि आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक के मन में बहुत ज़बरदस्त एक डिज़ायर हो सकती है साथ में रहने की, Relationship को बेटर करने की, और बहुत यू नो दूसरे जन के लिए इमोशंस और फीलिंग्स हो सकती हैं, एंथुजियाज्म एक्साइटमेंट रह सकता है। और कहीं देखिए इसी एंथुजियाज्म एक्साइटमेंट से आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक एक्शन इनिशिएटिव भी लेते हुए दिख रहे हैं। और देखिए जैसे कि मैंने कहा आप दोनों में से किसी की भी एनर्जीज हो सकती हैं, लेकिन Aquarius आपकी ज़्यादा रह रही हैं क्योंकि आपके लिए यहाँ पे हैप्पीनेस इज टू लव का कार्ड है और यहाँ पे किंग ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का भी कार्ड है। और फिर से देखिए कहीं एक डिज़ायर फिर से जागती हुई दिख रही है, एक एनर्जी एंथुजियाज्म फिर से इस Relationship में आता हुआ दिख रहा है। और देखिए कहीं आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक फिर से मैं कहूँगी एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, बहुत बोल्डली बहुत करेजियसली हर चीज़ को डील करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। तो ये था Aquarius आप लोगों के लिए मई 2022 की लव टैरो रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।